हेलो फ्रेंड्स मैं सुनील चोहान आपके चैनल लॉजिकल मैं आपका स्वागत करता हूँ आज हम बात करेंगे कि आप हाउ तो इंस्टाल विंडोज विंडोज कैसे इंस्टाल करें की आप कहिंगी की इसे सह मु amended आती हैं आप मानता हूं दोस्तों आपको आती है और कुछ मेरे दोस्त आईसे बी हैं जिनको विंडोज इंस्टाल करने नहीं आती है तो उनकी help करने के लिए मैंने यह वीडियो बनाया है, आप यह देखें, मैं आपको बताता हूं इसमें कि विंडोस कैसे इंस्टॉल करें, पहले तो हमें क्या क्या चाहिए चाहिए मैं यह बताता हूं, हमें चाहिए Windows की DVD, या Windows की pen drive जिससे Windows इंस्टॉल कर सकें, अगर Windows की DVD ह और pen drive नहीं है, और DVD रों आपका खराब है, तो Windows की pen drive कैसे बनाएं, उसके लिए आप मेरा वीडियो देखें, कि how to create USB flash drive, या multiple USB flash drive, और उसके लिए आप www.youtube.logicalmind पर आप जाके मेरे वीडियो देख सकते हैं, और next step यह रहेगा कि आपके system में कम से कम 2GB memory होनी चाहिए, आपकी CD drive का space minimum 30 या 32GB होना चाहिए, अगर आपकी RAM 3GB से नीचे है, तो आप 22 bit इंस्टॉल कर सकते हैं, और अगर आपकी Windows आप जादा RAM चाहते हैं 3GB से तो आप 64 bit इंस्टॉल कीजिएगा, जीकिए मैं स्टार्ट करता हूँ, मैंने इसमें, ये देखिए, मैंने अपमी मेश मेशीन को स्टार्ट किया है, इसने मुझे पूछा कि मुझे किस से बूट कराना है, हाड ड्राइव से, फ्लॉपी से, सीडी से, ये लायन से, एंड तू भी कंटिनू, ये देखिए, मैं इसको सीडी से बूट कराता हूँ, प्रेस सी टू सीडी, मेरा विंडोस सेट अप चल गया है, इसमें विंडोस को सेट अप भी आज कल दो तरह के आ रहे हैं, एक नॉर्मल और एक यूई एफाई मोड पे, पार्षास, ये ये उएफाई का मतलब होता है, यूई फाईड एक्सेटेंशिवर पंविर इंटरफेस, जो ये फाई मोड पे हमारी विंडोस होती है, वह हमारे बायोस के फ्रम वेयर से जुड़ जाती है, हमारे Windows का logo हमारे laptop के logo या desktop के logo से bound हो जाता है पर उसमें कुछ हमारे partitions में कुछ issue आता है यह देखिए क्योंकि हमारी जो आजकल partition जो install हो रहे हैं NTFS और FAT के अलावा उसमें दो टाइप्स और आ गए है dynamic और basic, dynamic में install की windows बेसिक में install नहीं होती और basic में की विंडो डानेमिक में install नहीं होती तो उसमें partitions भी कुछ द्यान अपने पड़ते हैं यह देखिए यह मारी यह product की पूछ रहा है अगर आपके पास अपनी windows को product की है तो यह आप यहां type कीजिए और otherwise आप do not have a product की यहां करके आप skip कर सकते हैं और Windows installation के बाद आप अपना windows अक्टिवेट कर सकते हैं अगर किसी भी दोस्त को कि विइंडोस एक्टिवेट करने में इश्यू रहता है तो वह मुझे कमेंट कर सकता है मैं उनकि इस चीज में हलप करूगा अगर उनसे विइंडोस एक्टिवेट नहीं होती है तो हुम next के हम नेक्स करेंगे यहां पर से वींडोज के घैंट रिक लाखना यह हम नेक्स करेंगे कोड़ निया करेंगे फिर जापकार है यहां पर दो अप्शन ही आपटराइट अब बनाइट करने शुक्ली करके आपकी हांस कर्ड़आय के पांठिश्ट लीएगा अगर कई बार होता है कि यहां पर एक एरर आता है कि GPT का एक एरर आता है कि GPT प्रॉपर नॉट मैच तो उसके अंदर आपको अगर आपने अभी अपनी पेंडराइव नॉर्मल मोड़े बूट कराई है तो अपनी आप UEFI मोड पेंडराइव बनती है वो बनाएं और उससे ब करेंशन शुरू हो गई है तो एक कॉपिंग फाइल होती है हम थोड़ा वेड़ करते है हम बनाएं पेंडराइव नॉर्मल मोड़ वो बनाएं दो एक करते हैं इदे की कॉपिंग फाल कम्लेट हो गई है कॉपिंग फाल कम्लेट होने के बाद एक हमारा सेट अप रिस्टार्ट होगा इस जिए हम ध्यान रखेंगे आप रिस्टार्ट होने के बाद हमें ना ही पैंडाइव से बूट कराना है ना ही यूजबी फ्लैस ड्राइव से ना ही डीवीडी से ऐसा कुछ भी ऑप्शन आता ह है बूटिंग के लिए तो आपको उससे बूट नहीं कराना है आपको डरेक्ट हार्ट डिस से बूट कराना है अगर आपने बूटिंग से चेंज किया है तो उसको दुबारा फर्स्ट बूट डिवाइज आप हार्ट डिस्क को कर देंगे अदर्वाइस वो दुबारा विं पूर्च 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 बुद्दर्स हमारी ग्राफिकल बोड पर आ गई है जी देखें पूछ रहा है कि हम अपना रिजनल क्या स्लेट करेंगा है रिजनल आप कुछ भी स्लेट कर सकते हैं CPU farmMichipane। your keyboard is set to u.s. wanna stick with that? do you also type with another keyboard layout? keyboard layout that way you can get updates, apps and cat videos as soon as possible. Type what you want to name your account. Okay, now type a password for your account. hey look that's me Cortana can I have permission to use the info I need to do my best work these are the settings Microsoft recommends go ahead and review them okay that's the last step almost done now we just need to get a few more things polished up for you and windows will be all yours I will know that me person settings career is clear which time laga to turn from a little bit to do not turn off your computer I'm the computer company can now which great come at the top check which over you can take some tea or tea or tea or tea or time pass this is our windows installed here you have the Recycle Wim icon here if you want other icons here we will customize it and then go to theme, यहां bottom पे आएंगया, इसमें आप desktop icons पे click करेंगे, यहां भी आप चेक करेंगे, जो आप पहुँचेक, my computer चीजिए, network places चीजिए, control management चीजिए, यह check and then okay, आपके icons आजाएंगे, यहां से आप अपने drivers वगारा install कर सकते हैं, अगर किसी भी driver के आपको requirement है, तो आप नेट पर सर्च कर जिए, अगर आपको driver नहीं समझ आता है, तो भी मैं आपकी help करूँगा, उसके लिए आप comment मुझे कर सकते हैं, अगर आपको driver समझ में नहीं आता है, इसके लिए भी आपको गरीफ करूँगा, और अगर इस वीडियो में आपको कुछ नहीं समझ में आया हो, तो प्लीज आप मुझे comment करें, या मुझे mail करें, अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लगा हो, तो प्लीज मेरे इस चैनल क सब्सक्राइब कीजिए, और घंटी बजाना ना भूले दोस्तों, मैं चाहता हूँ कि आपकी और help कर सकूँ, और ताकि ये मेरे चैनल यूँ ही चलता रहे, आपकी मदद के बगयार पर ये possible नहीं है, तो अच्छे से comment करें दोस्तों, थेंक्यू फ्रेंड्स